Hello friends, welcome to my channel scary centre. तो चलिए सुनते हैं आज कहानी Haunted cafe. शानवी एक फ़ोटोग्राफ़र थी। वो एक बिल्कुल बेफिक्र लड़की थी। उसको किसी की बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था और अपनी लाइफ को अपने नियमों से जीती थी। सभी को उसका ये बिंदास एटीट्यूड बहुत पसंद आता था। जो भी पैसे वो अपनी फ़ोटोग्राफी से कमाती थी, वो सब पैसों को पहाड़ों में नई नई जगह घूमने में लगा देती थी। शानवी को अकेले घूमना बहुत पसंद था। इस बार भी वो अकेले ही एक नई जगह पर गई। एक नई हिल स्टेशन आई थी। वो जगह एक गांव के पास थी। उस पहाड़ के ऊपर एक ऐसी जगह थी जहाँ से जो नज़ारा दिखता था वो किसी जन्नत से कम नहीं था। और वहाँ जाने तक का एक ट्रैक था जो करीब पाँच किलोमीटर लंबा था। शानवी ने वो नज़ारा देखने के लिए उसने अपना बैग तैयार किया और अपना कैमरा उठाया और वो उस ट्रैक पर चली गई। उसके साथ कुछ और लोग भी उस ट्रैक पर जा रहे थे। शानवी बस ऊपर के व्यू के बारे में सोचती हुई खुद को मोटिवेट करते बस ऊपर चढ़े जा रही थी। कुछ दूर चलते ही शानवी को पहाड़ के ऊपर जा रहा एक कच्चा रास्ता दिखा। शानवी ने ठीक से देखा तो वो कच्चा रास्ता ऊपर जाके ट्रैक के रास्ते पर मिल रहा था। शानवी को लगा वो एक शॉर्टकट है और शानवी का ट्रेनिंग का काफ़ी अनुभव था, तो उसने वो कच्चा रास्ता ले लिया। उस कच्चे रास्ते पर चलते हुए करीब आधा घंटा हो गया था। अब तक उसे ट्रैक वाले रास्ते पर पहुंच जाना चाहिए था, पर वो तो पहाड़ के किसी घने जंगल में आ चुकी थी। शानवी ने जब वापस मुड़कर देखा तो उसे वापस जाने का रास्ता भी नहीं समझ आ रहा था। वो रास्ता भटक चुकी थी। उसके फ़ोन में नेटवर्क भी नहीं था। अब शानवी थोड़ा परेशान होने लगी थी। अपनी किस्मत को कोसती हुई शानवी अब सही रास्ता खोजने लगी। भूख के मारे उसकी जान निकले जा रही थी कि तभी उसके सामने कुछ ऐसा आया जिसे देखकर उसे अपनी आंखों पे यकीन नहीं हो रहा था। उस वीराने के बीच में एक बहुत ही सुंदर कैफ़े बना था और उस कैफ़े में से एक पक्की सड़क भी मिली थी। शानवी की खुशी का तो कोई ठिकाना ही ना रहा। वो जल्दी दौड़कर उस कैफ़े की तरफ गई और अंदर चली गई। कैफ़े जितना बाहर से सुंदर था, उससे कहीं ज़्यादा सुंदर अंदर से था और बहुत ही अच्छी डेकोरेशन थी और कुछ लड़के लड़की वहाँ बैठकर हंस खेल रहे थे। वो कैफ़े परफेक्ट था। शानवी सब कुछ भूल गई थी। फटाफट से एक टेबल पर बैठ गई और तभी एक वेटर आया। उस वेटर ने जैसे ही मेन्यू कार्ड टेबल पर रखा, शानवी की नज़र उसकी कलाई पर पड़ी। उसकी कलाई पर जलने के निशान था। जब तक शानवी उस घाव को ठीक से देख पाती, उस वेटर ने उस घाव को ढक लिया। शानवी को बहुत ज़्यादा भूख लगी थी और इसीलिए उसने जल्दी से अपने खाने का ऑर्डर दे दिया।
ऑर्डर करने के कुछ समय में शानवी को लगा उसे पहले फ्रेश हो जाना चाहिए तो वो उठकर वॉशरूम की तरफ़ जाने लगी। वॉशरूम के रास्ते पर उन हँसते खेलते लड़कों की टेबल भी थी। तभी उसने देखा कि उनमें से एक लड़के के सर पर एक घाव था और ये घाव ठीक उस वेटर के जैसे ही लग रहा था। ध्यान से देखने पर शानवी को पता चला कि वैसा ही घाव टेबल पर बैठे हर इंसान पर था। किसी के चेहरे पर तो किसी के हाथ पर। शानवी उन घावों को देखने में इतनी गुम हो चुकी थी कि उसने ध्यान ही नहीं दिया कि वो हँसते खेलते लोग अब बिल्कुल शांत हो गए थे और वो शानवी को बहुत ही डरावने तरीके से घूर रहे थे। शानवी को लगा कि शायद उसके ऐसे देखने पर वो लोग नाराज़ हो गए। वो सॉरी बोलकर वॉशरूम में घुस गई। वॉशरूम में मुँह धुलते हुए वो उन घाव के बारे में ही सोच रही थी। मुँह धुलने के बाद जब उसने सर उठाकर शीशे में देखा, उसकी रूह काँप उठी। उस वॉशरूम के शीशे में वो वॉशरूम पूरा जला हुआ दिख रहा था। अचानक उसे बहुत ज़ोर ज़ोर से लोगों की चीखने की आवाज़ सुनाई दी। लेकिन ये सब कुछ थोड़ी ही देर में बंद हो गया और जब तक शानवी कुछ समझ पाती, सब कुछ पहले जैसा हो गया था। शानवी को लगने लगा कि इस जगह में कुछ तो गड़बड़ है, पर उसे इतनी भूख लगी थी कि उसके सोचने की जल्दी ही <clears throat> अपना पेट भर के वहाँ से निकल जाएगी। शानवी सर झुकाकर अपनी टेबल पर पहुँची और अपने खाने का इंतज़ार करते हुए उसने एक सिगरेट जलाई और उसे पीने लगी। शानवी ने सिगरेट का धुआँ छोड़ते हुए देखा कि पूरे कैफ़े में बिल्कुल सन्नाटा था और कैफ़े में मौजूद हर एक इंसान उसी को घूर के देख रहा था। उनकी आँखों में इतना गुस्सा था कि शानवी घबरा उठी। देखते ही देखते सब, सबके चेहरे बदलने लगे और उनके शरीर बिल्कुल काले पड़ गए। वो वेटर जो शानवी से बहुत हंसकर बातें कर रहा था, अब शानवी की तरफ़ गुस्से में तेज़ी से दौड़ता हुआ आ रहा था। शानवी सहम गई, सिगरेट छोड़कर पानी का ग्लास डालकर बुझा दिया। शानवी को कुछ समझ नहीं आ रहा था और वो बहुत ज़्यादा डर चुकी थी। इससे पहले कि वो कुछ और कर पाती, उसने देखा कि वहाँ बैठे लोग जिनके शरीर काले पड़ रहे थे, अब राख की तरह टूट रहे हैं। ये देखकर डर के मारे शानवी की जान निकल गई। वो अपना सामान उठाकर जैसे तैसे उस कैफ़े से बाहर भागी। और जब उसने वहाँ से निकलकर पीछे मुड़कर देखा तो वो खूबसूरत सा कैफ़े एक पुरानी जली हुई बिल्डिंग दिखी। वहाँ शानवी बिना कुछ सोचे बस रोड पर भागती गई। रोड पर भागते हुए उसे एक गाड़ी दिखी और उस गाड़ी में उसी एरिया में रहने वाला एक आदमी था। शानवी की ऐसी हालत देखकर उस आदमी ने उसे अपनी गाड़ी में बैठा लिया।
शानवी ने उसके साथ हुआ हादसा जैसे तैसे उस आदमी को बताने की कोशिश की। शानवी को लगा था कि वो आदमी उसे पागल समझेगा, पर उस आदमी ने कुछ ऐसा कहा जो शानवी ने कभी सोचा भी नहीं था। उसने शानवी को बताया कि जिस जगह की वो बात कर रही है, वहाँ कई कई साल पहले एक कैफ़े हुआ करता था। एक बार एक कस्टमर उसी कैफ़े में बैठा हुआ सिगरेट पी रहा था और उसने सिगरेट को बिना बुझाए ही अपनी टेबल के पास ही फेंक दिया था। उस आदमी की लापरवाही की वजह से एक पर्दे में आग लग गई थी और इससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता, पूरे कैफ़े में आग फैल गई थी और अंदर फंसे सभी लोग जलकर मर गए। शानवी ये सब सुनकर हक्की बक्की रह गई। अब उसे सब समझ आ रहा था। उसे यकीन नहीं हो रहा था कि उस कैफ़े में बैठे सभी लोग ज़िंदा नहीं मरे हुए थे। उस आदमी की बात सुनकर शानवी सोच रही थी कि वो बाल बाल बच गई, लेकिन शानवी को ये नहीं पता था कि उसके बगल में बैठे इंसान की गर्दन पर भी वैसा ही जले हुए निशान थे। अगले दिन उस एरिया के अखबार में एक खबर आई, जिसमें लिखा था कि एक लड़की की उसी रोड पर एक्सीडेंट से मौत हो गई और उस लड़की का नाम शानवी था। कैसी लगी आपको मेरी स्टोरी? अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को।